दिवंगत अभीनेता सुषान सिंग राजपूत के करीबी दोस सिधात गुपता का बड़ा खुलासा 14 जून को हुए निधन से 5 दिन पहले सुषान की सिधात गुपता और कुशल जावेरी से हुई थी आखरी बातचीत सुषान के निधन के 5 महीने बाद सिधात ने अपने और सुषान के बीच हुई बातचीत पर तोड़ी चुपी आपको बता दे कि सुषान सिंग राजपूत और सिधात गुपता करीबी दोस थे दोनों कई सालों तक एक ही अपार्टमेंट में भी रह चुके है सिधात ने सुषान मामले में खुल कर कभी भी बात नहीं की लेकिन अब उन्होंने अपने दोस को याद करते हुए उनके आखरी मेसेज के बारे में बताया है सिधात ने बताया कि सुषान ने उनके निधन से ठीक पाँच दिन पहले उन्हें और दोस कुशल जावेरी को मेसेज किया था एक इंटर्व्यू में सिधात ने कहा कि सुषान का आखरी मेसेज एक दोस्त के जरिये मिला था और इसी से उन्हें शक हो गया था कि सुषान के जिंदगी में कुछ गड़बड है पिंक फिला से बातचीत में सिधात ने बताया सुषान ने हमारे कॉमन फ्रेंड कुशल जावेरी से कहा था कि वो आध्यात्मिक्ता पर काम कर रहा है और जल्दी ही हम लोगों के साथ मिलेगा उसने कुशल से कहा था कि वो बीते हुए दिनों को मिस करता है जो हमने साथ बताये थे सुषान की मौत का मुझे बहुत दुख था ये हम सब के लिए एक बहुत बड़ा नुकसान था वो जो भी करता था मैं उसे फॉलो करता था लेकिन वो जन्दगी में काफी आगे बढ़ चुका था और दूसरे लोगों के साथ रह रहा था जब मुझे उसकी मौत की खबर मिली तो मुझे कुशल से कोई बातचीत याद आ गई मुझे लगा था कि सुषान की जन्दगी में कुछ गड़बढ है क्योंकि वो मुंबई में पूरी तरव वो नहीं था जो वो था मैं सुषान की जन्दगी में दखल अंदाजी नहीं करना चाहता था लेकिन मैं जल से जल मिलना चाहता था उससे ताकि ये जान सकों की क्या हुआ है मुझे कुछ आशंका थी हाला कि मेरे पास उसका नंबर नहीं था कुशल के पास नंबर था हमने कभी भी कुछ गड़बढ होने के बारे में नहीं सुचा था आप चीजों को बदल नहीं सकते है लेकिन असर तो पड़ता है आपको बस लगता है कि आप कुछ चीजें बदल सकते थे जिन पर मुझे यकीन है वो हम सब के साथ सबसे खुश था इसलिए अगर हम वहा होते तो चीजें अलग होती मुझे याद है कि जब मैंने सुचान का घर छोड़ा था तो उसने मुझ से कहा था हम सब टॉप पर मिलेंगे टीवी रियालिटी शो बिग बॉस में मास्टर माइन का टाग पाचुके विकास गुपता के भाई है सिधात गुपता उन्होंने इससे पहले सुचान सिंग राजपुत को लेकर कई बाते फैंस के बीच शेयर की है सिधात गुपता का कहना है कि दवंकत सुचान्त ने जीवन में उन्हें कई मौके पर एहम सीख दी है सिधात गुपता ने कुविंट से बातचीत में कहा इमानदारी से कहू तो वो मेरे लिए काफी माइने रखते थे वो मेरे भाई थे, मेरे मेंटॉर थे सुचान्त के साथ रहने के बारे में उन्होंने कहा उनके साथ रहना मतलब हर दन इंस्पाइरिंग होना रहता था हम दोनों में काफी समानता भी थी वो स्पोर्स पसंद करते थे, मैं भी करता हूँ मैं इंजिनियर हूँ, वो भी इंजिनियर थे मुझे साइन्स पसंद है उन्हें भी साइन्स पसंद ही सुशान्द अन्य लोगों की तुलना में डे टू डे पैटर्न पर फोकस करते थे वो आध्यात्म में गहरा विश्वास रखते थे उनका मानना था कि इससे काम करने की शम्ता में इजाफा होता है सुशान सिंग राजपूत बीते 14 जून को अपने घर में मृत पाए गए थे उनके निधन से देश भर में फैन्स टूट गए है सिधाद गुपता ने अब अपने स्वर्गिये दोस्त को याद करते हुए कुछ एहम बातें बताई है इस बारे में जानकर आपके क्या रियाक्शन्स है पोस करिए अपने कमेंज